Rewari में पचास की मौत। आपको बता दें, यहाँ पचास लोगों की मौत नहीं, पचास गोवंश की मौत है। लेकिन चाहे जानवर हो चाहे इंसान हो, सभी में जीव आत्मा रहती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं दीपक शर्मा आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपने channel Haryana update daily news में। जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पर Rewari जुड़ी बड़ी खबरें मिलती हैं रोजाना, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। पुल से गिरे गेहूं से लदे ट्रैक्टर ट्रॉली पर केमिकल का टैंकर गिरा, एक बच्चे की मौत भी हो गई। दिल्ली जयपुर हाईवे 48 स्थित निखरी पुल पर मंगलवार को केमिकल से भरे एक टैंकर ने ट्रैक्टर ट्रॉली को टक्कर मार दी। ट्रैक्टर से टक्कर से ट्रैक्टर ट्रॉली पुल से नीचे गिर गई। इसके बाद टैंकर भी ट्रॉली पर गिर पड़ा। इस भीषण दुर्घटना में चार साल के मासूम की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उसके पिता और दादी घायल हो गए। इस घटना के छह घंटे बाद फिर एक घटना हुई। टैंकर के केमिकल से ट्रॉली में भरे हुए गेहूं और सड़क के आसपास बिखरे केमिकल को यहां से गुजर रहे गायों के डेरे ने खा लिया। इससे बड़ी संख्या में गायों की मौत हो गई। स्थानीय लोगों को माने तो करीब पचास साठ गायों की शव सड़क पर पड़े नजर आए। कई घंटों तक सड़क से केमिकल युक्त गेहूं नहीं उठाने के लेकर लोगों ने पुलिस प्रशासन की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए। देर रात तक पुलिस प्रशासन शवों को उठाने में जुटा रहा। प्राइवेट अस्पताल के सीनियर डॉक्टर सहित सोलह नए पॉजिटिव केस आए। कोरोना का कहर Rewari में बढ़ता ही जा रहा है। अब कुल केस हो चुके हैं चार सौ चौहत्तर, उनमें से तीन सौ इक्कीस एक्टिव केस हैं। और पूरी कोरोना की अपडेट हमारे इस ही चैनल पर इस वीडियो में मिल जाएगी, आप देखना ना भूलें। खंड खोल की चौदह ग्राम पंचायतों के सरपंच पद महिलाओं के लिए आरक्षित। आपको बता दें, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के नियम छः के अंतर्गत खोल खंड की ग्राम पंचायत के सरपंच के पद आरक्षित करने के लिए एसडीएम रविंद्र यादव की अध्यक्षता में ड्रा निकाला गया है। खंड खोल की चौदह ग्राम पंचायत अब महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। हादसे से बाइक सवार की मौत। आपको बता दें, नांगल चौधरी की खबर है ये। निर्माणाधीन गोल्डन धर्मशाला के पास एक ट्रैक्टर ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। इस हादसे में बाइक सवार प्रवासी मजदूर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उसके दूसरे साथी को गंभीर चोट आई है। कंपनी मालिक से मारपीट कर साढ़े तीन लाख रुपए चोरी के आरोप में छह पर केस। बावल थाना पुलिस ने दिल्ली निवासी एक उद्यमी की शिकायत पर गांव रूद निवासी पिता पुत्र सहित छह लोगों के खिलाफ विवाद विवाद के चलते मारपीट करके घायल करते हुए साढ़े तीन लाख रुपए चोरी करके ले जाने के आरोप में केस दर्ज किया है। पुलिस ने केस दर्ज करने के बाद आरोप की जांच शुरू कर दी है।
हुक्का नहीं पिलाने पर दुकानदार से गाली गलौज, पुलिस ने किया गिरफ्तार। गांव डहीना के बस स्टॉप पर एक दुकानदार के साथ गाली गलौज करने के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपी की पहचान गांव डहीना लाल सिंह के रूप में हुई है। सीआई ने जुआ खेलते पांच आरोपी पकड़े, एक लाख रुपए भी बरामद किए। सीआई rewari ने शहर के साउथ सिटी कॉलोनी कॉलोनी स्थित एक मकान में दबिश देकर पांच युवकों को जुआ खेलते हुए काबू किया है। पुलिस ने आरोपी से एक लाख रुपए से भी अधिक की नकदी बरामद की है। सीआई rewari इंचार्ज विद्यासागर ने बताया कि सोमवार की शाम को सूचना मिली कि शहर की साउथ सिटी स्थित एक मकान में कुछ युवक जुआ खेल रहे हैं। सूचना के बाद सीआई टीम ने मकान पर दबिश दी। पुलिस को देखकर आरोपी ने भागने का प्रयास किया, परंतु उन्हें वहीं पर दबोच लिया गया। पत्नी की आत्महत्या के मामले में आरोपी पति हुआ गिरफ्तार। शहर के मोहल्ला शक्तिनगर में मार्च माह में एक महिला द्वारा आत्महत्या किए जाने के मामले में मॉडल टाउन थाना पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपी की पहचान उत्तर प्रदेश के जिला हापुड़ के गांव छिकोली निवासी अरुण शर्मा के रूप में हुई है। परिवार को गोली से मारने की धमकी देने का आरोपी गिरफ्तार। कसौला थाना क्षेत्र के एक गांव निवासी युवक को फेसबुक मैसेंजर व कॉल कर धमकी देने के आरोपी को कसौला थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपी की पहचान रोहतक के गांव रिथिल फोगाट निवासी सागर के रूप में हुई है। पुलिस ने बताया कि जनवरी माह में एक युवक ने पुलिस को दी शिकायत में कहा था कि उसके पास एक युवक द्वारा मैसेंजर के जरिए धमकी दी जा रही है। यदि उसके अपनी पत्नी को तलाक नहीं दिया तो उसके पूरे परिवार की गोली से उड़ा दिया जाएगा। आज की खबरें यहीं तक, फिर मिलेंगे हम इसी समय। देखते रहिए हमारे चैनल को, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।